Out to you. जो मेन चक्रास है सात, वो है रूट, जो यहाँ नीचे रेड है, नीचे से ऊपर चलिएगा प्लीज, सब लोग यहाँ देखिएगा। रूट चक्रा है, ठीक है, जिसको हम मूलाधार भी कहते हैं। फिर हमारा है सेक्रल चक्रा, जिसे हम स्वाधिष्ठान कहते हैं। उसके ऊपर आता है येलो कलर का जो हमारा सोलर प्लेक्सस है, ठीक है, जिसे हम मणिपुर चक्रा कहते हैं। फिर आता है हमारा हार्ट चक्रा, ग्रीन कलर का, जिसे हम अनहता चक्र कहते हैं। उसके बाद आता है हमारा थ्रोट चक्रा, जो यहाँ थ्रोट में होता है, जिसे हम विशुद्धि कहते हैं। उसके ऊपर होता है अजना चक्र, जिसे हम थर्ड आई कहते हैं। और सबसे ऊपर जहां पर आप यहाँ ऐसे हाथ लगाओगे, अच्छा आप लोगों को याद है जब बच्चा पैदा होता है तो उसका ये पार्ट काफी सॉफ्ट होता है, why it is so? That is the Sahasrara chakra का वो पॉइंट होता है, ठीक है। इसीलिए कहा जाता है कि उसको जोर से नहीं लगनी चाहिए, उसको सिर पे मत मारो, यहाँ पर स्पेशली मत मारो, थपकी भी देनी है तो यहाँ पर मत दो, because उस वक्त उसका जो कनेक्शन है वो स्पिरिचुअली होता है, उसके पास लाइफ से होता है, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो सिर्फ बड़े लोग कहते हैं, लेकिन हम हम इन चीजों को समझ नहीं पाए आज तक कि ये क्यों करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए, है ना। बहुत लोगों के मन में क्वेश्चन होता है ना, क्यों करें हम, क्यों नहीं करें, बट इनको कभी समझने की कोशिश नहीं की है। तो ये यही रीजन है कि यहाँ से कनेक्शंस होती है। This is the most important. अब इसके बाद आते हैं दो मेन गुरु चक्रास। अब मैं आप लोगों को एक पॉइंट से बताऊंगी। The colour would be, बताइए कौन सा कलर लिया जाए, अलग ही लेते हैं थोड़ा। ये देख रहे हैं आप लोग यहाँ पर, अगर मेरा ये कर्सर देख रहे हैं, प्लस साइन दिख रहा है सबको?
Yes ma'am.
Okay. अभी अगर मैं यहाँ पर, ये आपके बालों की जो रेखा होती है, यहाँ से बाल शुरू होते हैं हमारे जनरली, ठीक है ना, यहाँ से बाल शुरू होते हैं, जहां पर आप हेयर लाइन होती है, जहां पे टच करते हो ना, जहां पर हेयर लाइन शुरू होती है, ये पॉइंट, ठीक है। तो एक चक्र यहाँ होता है, उसको आप कहते हैं भ्रुकुटी। तो सबसे नीचे यहाँ दिया हुआ है सेकंड लास्ट भ्रिकुटी, ओके। और उसके और थर्ड आई के बीच में यहाँ पर मैं इसको करूँ क्या आपको, एक मिनट रुकिए, जस्ट अ सेकेंड, मैं इस पिक्चर को थोड़ा बड़ा करती हूँ तो मैं भी शायद आप लोगों को समझेगा। ओके, अभी ये पिक्चर अच्छे से ज्यादा क्लियर है?
हम्म।
Yes. अभी देखिए, ये आपके बाल आ गए, ठीक है, यहाँ तक आपका ये बाल का आ जाता है। उसके बाद ये हेयर रूट जो है यहाँ पर, ये आपका हो गया भ्रिकुटी चक्र, है ना, और उसके और यहाँ पर उसके बाद आता है आपका त्रिकुटी, ठीक है। अगर आप लोग नोट कर रहे हैं तो ये दोनों लिख लीजिए, याद नहीं रहता है। भ्रिकुटी और त्रिकुटी, ये दो इसमें मेन होते हैं गुरु चक्रास, ठीक है। इसके बाद हम नाड़ियां भी देखेंगे, किस तरह से नाड़ियां होती हैं। तो ये इंपॉर्टेंट चक्रास हैं, आपको इनकी प्लेसमेंट्स पता होनी चाहिए क्योंकि humkara with haleem में ये आपको काम आएंगे। सबको क्लियर हो गया यहाँ पर? Should I remove it?
Yes.
Yes, ma'am.
Yes.
Great. Just give me a second. Okay. <laughs> No, it's not going. Okay, fine. चलिए, तो ये दोनों चक्रास आपको क्लियर हो गए कि हमारे सात की जगह नौ चक्रास हैं। ये होते हैं एक्चुअली चक्रास जो है वो एक सौ चौदह होते हैं हमारी पूरी बॉडी में, बट जो जिस भी मोडालिटी पे जिस चीज की रेलेवेंस है हम उसी पे काम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लामा फेरा में जैसे हम सेवन चक्रास पे ही काम करते हैं, humkara with haleem में हम नाइन चक्रास पे काम करते हैं। सेवन चक्रास के अलावा दो गुरु चक्रास हैं जो है भ्रकुटी और त्रिकुटी। फाइन, ये क्लियर हो गया यहाँ तक? ग्रेट,
Yes.
चलिए।